हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? मैं सीमा डेमन, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करती हूं। आज मैं आपको धनु राशि वाले जातकों का जून का महीना किस तरीके का रहने वाला है वह इस वीडियो के अंतर्गत बताऊंगी। गोचर में ग्रहों की स्थिति के अकॉर्डिंग राशिफल तैयार किया जाता है दोस्तों। ये लग्न राशि के अकॉर्डिंग है, चंद्र राशि के अकॉर्डिंग नहीं है, क्योंकि ये मंथली राशिफल है, इसलिए सनशाइन राशि के अकॉर्डिंग तैयार किया जाता है दोस्तों। ये गोचर में ग्रहों की स्थिति के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है। आपकी जन्म पत्रिका के अंतर्गत ग्रह कौन से स्थान पर प्लेसमेंट है ये हमें नहीं पता है। हम केवल गोचर में ग्रहों की स्थिति के अकॉर्डिंग राशिफल तैयार करते हैं दोस्तों। इस महीने आपके क्या क्या उतार चढ़ाव इस महीने के अंतर्गत आपके जीवन में आएंगे, कौन कौन से अच्छे शुभ योग आपके जीवन में बन रहे हैं इस महीने के अंतर्गत, आप इस वीडियो के अंतर्गत संपूर्ण जानकारी जान पाएंगे दोस्तों। तो चलिए आइए जानते हैं दोस्तों, धनु राशि वाले जातकों का जून 2018 का भविष्यफल किस तरीके का रहेगा। सबसे पहले हम जान लेते हैं गोचर में ग्रहों की स्थिति क्या कहती है। आपकी स्वयं राशि में पूरे साल भर शनि फर्स्ट हाउस में विराजित रहेंगे। धनु राशि वाले जातकों को पूरे साल भर शनि की साढ़े साती का प्रभाव रहेगा। तो आप मेरे वीडियोस में देखकर उपाय जान सकते हैं कि आपको कौन से उपाय करने चाहिए शनि की साढ़े साती के कुप्रभाव से निजात के लिए, उसमें आप जान सकते हैं दोस्तों। तो आपके जीवन में विषम परिस्थितियां यदि आ भी रही है तो उनसे आपको निजात अवश्य मिलेगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं मंगल ग्रह की। त्रिकोण तथा व्यय स्थान के मालिक मंगल आपके धन भाव में उच्च राशि में स्थित है। ये आपके लिए बहुत ही अच्छा योग है। धन से रिलेटेड परेशानी आपके जून के महीने में नहीं रहेगी दोस्तों। लेकिन मंगल केतु के साथ अंगारक दोष बना रहा है, तो आप अपनी वाणी तथा गुस्से पर कंट्रोल रखेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा दोस्तों। देवगुरु बृहस्पति जो कि स्वयं लग्नेश है, आपके लग्नेश सदा शुभ रहते हैं और अच्छा परिणाम ही हमें जीवन में देते हैं जब तक कि वे पीड़ित ना हो। यह लक्ष्मी स्थान में विराजित है, तो यह आपके लिए बहुत ही शुभ योग है जून के महीने में, अर्थात ग्यारहवें भाव में। व्यवसाय से भी आपकी इनकम इस महीने बहुत ही अच्छी रहेगी दोस्तों। भाग्य भाव के स्वामी सूर्य आपके सिक्स हाउस में रहेंगे, बुध के साथ बुध आदित्य योग बनाकर, और ये 14 जून तक यहाँ पर सिक्स हाउस में रहेंगे। 15 जून को वह सेवेंथ हाउस में चले जाएंगे। सेवेंथ हाउस लाइफ पार्टनर का तथा पार्टनरशिप का हाउस होता है, तो हम कह सकते हैं कि इस महीने आपका दाम्पत्य जीवन बेहद खुशनुमा रहेगा और 15 जून के बाद तथा व्यवसाय की दृष्टि से भी आपको जून का महीना नई सौगातें आपके जीवन में लाभ दिलाने वाली सिद्ध हो सकती है। अब बात करते हैं बुध ग्रह की। बुध ग्रह स्वयं राशि होने के कारण भद्र योग इस महीने बना रहे हैं, अर्थात वह बुध ग्रह आपके सिक्स हाउस में 9 जून तक रहेंगे, टेंथ जून को वह सेवेंथ हाउस में चले जाएँगे। सेवेंथ हाउस उनकी स्वयं की राशि है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये भद्र योग बन रहा है, जो कि आपके व्यवसाय के लिए और आपके दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत ही अच्छा योग बन रहा है दोस्तों। यानी कि व्यवसाय की दृष्टि से आपके देखा जाए तो जून का महीना बहुत अच्छा गुजरने वाला है दोस्तों। 24 जून तक बुध यहाँ पर रहेंगे और उसके बाद वह एट्थ हाउस में चले जाएँगे, राहु के साथ जड़त्व दोष बनाएँगे। एट्थ हाउस अच्छा नहीं माना जाता है, मृत्यु तुल्य कष्ट का हाउस ये होता है। तो हम कह सकते हैं कि जून के लास्ट फाइव डेज आपको बहुत अधिक संभल कर चलना होगा दोस्तों। आपके स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा और वाहन भी यदि आप संभल कर चलाएँगे तो आपके जीवन के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं शुक्र ग्रह की। लक्ष्मी स्थान में कॉमन सेंस के लॉर्ड होकर शुक्र सेवेंथ हाउस में सेवन जून तक रहेंगे और एट्थ जून को एट्थ हाउस में वह चले जाएँगे। राहु के साथ एट्थ एट्थ हाउस में वे युति बनाएँगे और राहु आपके एट्थ हाउस में विराजित रहेंगे पूरे साल भर तक थी। ये थी गोचर में ग्रहों की स्थिति क्या कहती है। अब हम बात करते सबसे पहले हम बात करते हैं जून का महीना स्वास्थ्य की दृष्टि से किस तरीके से रहने वाला है। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो जून का महीना आपके लिए अच्छा नहीं रहने वाला है। आपको कफ, पित्त, वात रोग की शिकायत हो सकती है, हड्डियों के रोग भी आपको हो सकते हैं, उदर रोग आपको हो सकता है। यदि आप शराब या सिगरेट का सेवन करते हैं या किसी भी हानिकारक चीज का सेवन करते हैं, धूम्रपान करते हैं, तो आपके लिए यह महीना बहुत ही कष्टदायक सिद्ध हो सकता है, क्योंकि आपका सिक्स्थ हाउस और एट्थ हाउस दोनों डैमेज हो रहे हैं दोस्तों, क्योंकि बुध के साथ राहु की युति से जड़त्व दोष बन रहा है, इसलिए आपको बहुत अधिक संभल कर चलना होगा दोस्तों। और अंगारक दोष के कारण आपको गुस्सा और वाद विवाद पर भी कंट्रोल करना होगा। आपको चोट लगने की शिकायत भी इस महीने हो सकती है। आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक सिद्धकर होगा या हितकर होगा आपके लिए। आप योग करें, मेडिटेशन करें और बाहर के भोजन से परहेज आप रखेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं व्यवसाय की दृष्टि से जून का महीना किस तरीके से रहने वाला है दोस्तों। व्यवसाय की दृष्टि से देखा जाए तो जून का महीना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। गोचर में ग्रहों की अनुकूलता आपके अनुकूल ही है दोस्तों। बुध आपके 24 जून तक सेवेंथ हाउस पे रहेंगे, जिससे कि वे भद्र नामक योग बना रहे हैं, तो व्यवसाय के लिए आपके लिए बहुत अधिक शुभदायक यह योग है। लाभ प्रस्तावों पर आपको आपकी तत्काल सहमति से आपको सफलता मिल सकती है दोस्तों। जॉब में भी आपकी पदोन्नति हो सकती है, आपके ट्रांसफर के योग भी बन रहे हैं इस महीने के अंतर्गत। व्यवसाय व जॉब के सिलसिले में आप हवाई यात्रा या फिर यात्राएँ भी इस महीने के अंतर्गत कर सकते हैं। यदि आप शुक्र ग्रह से रिलेटिव यदि कोई व्यवसाय करते हैं, जैसे कि ब्यूटी प्रोडक्ट, कॉस्मेटिक का सामान, hotel management, gift item, jewellery या फिर टूरिज्म इत्यादि का कोई भी कार्य करते हैं, तो आपके लिए ये महीना बहुत अधिक शुभदायक है। एक से सात के बीच में आप व्यवसाय के लिए या फिर जॉब के लिए कोई भी डिसीजन लेना चाहते हैं तो आप अवश्य ले सकते हैं। नई रणनीति आप ला सकते हैं अपने व्यवसाय में।
सात जून तक। और सात जून के बाद उस लक्ष्य पर आप फोकस करेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक बेटर रहेगा। संतान का सहयोग भी आपके व्यापार में आपको मिल सकता है। इस महीने के अंतर्गत नई पार्टनरशिप भी इस महीने के अंतर्गत हो सकती है। लेकिन पैसा फंसना तथा वाद विवाद भी आपके इस महीने हो सकता है, क्योंकि मंगल के साथ केतु की युति के कारण अंगारक दोष बन रहा है तो आपको बार बार गुस्सा आने की अधिक उम्मीद है इस महीने के अंतर्गत। आप अपने गुस्से पर कंट्रोल करेंगे और अन्य किसी वाद विवाद में नहीं पड़ेंगे तो ओवरऑल व्यवसाय की दृष्टि से देखा जाए और जॉब की दृष्टि से देखा जाए तो ये महीना आपके लिए बहुत अधिक हितकर है। राशि परिवर्तन योग भी इस महीने के अंतर्गत बन रहा है, यानी कि बुध अपनी शुक्र की राशि में है और शुक्र बुध की राशि में है तो ये परिवर्तन राजयोग भी आपके व्यवसाय के लिए और जॉब के लिए बहुत अधिक शुभदायक रहने वाला है। लेकिन नौकरी पेशा वाले लोगों को बहुत अधिक सोच समझ कर कार्य करना होगा इस महीने, क्योंकि शनि के साढ़े साती के प्रभाव आपके ऊपर रहने वाला है इस महीने के अंतर्गत भी। पूरे साल भर आपके शनि साढ़े, शनि के साढ़े साती के कुप्रभाव को आपको झेलना होगा तो आप उपाय करेंगे तो ही आपके जीवन में आपको निजात मिलेगा अपनी समस्याओं से। इस महीने आप अपना प्रेजेंस ऑफ़ माइंड अपने सर्विस पर ज़्यादा देंगे तो आपके लिए बहुत अधिक बेटर रहेगा। अब हम बात करते हैं घर परिवार से रिलेटिव जून का महीना किस तरीके से रहने वाला है। संतान पक्ष की आपको चिंता हो सकती है इस महीने के अंतर्गत। साथी से आपके मतभेद हो सकते हैं, लेकिन पारिवारिक दायित्व की भूमिका आपकी अधिक बढ़ेगी दोस्तों। धार्मिक कार्यों में खर्च अधिक बढ़ सकता है। आप धार्मिक यात्राएँ भी इस महीने के अंतर्गत कर सकते हैं दोस्तों। और भूमि भवन आदि के कार्य में भी आपको सफलता इस महीने के अंतर्गत मिल सकती है। वाहन सुख भी इस महीने के अंतर्गत आपको मिल सकती है। लेकिन आप वाहन थोड़ा सोच समझ कर चलाएँगे तो आपके लिए बहुत अधिक बेटर रहेगा इस महीने के अंतर्गत। अब हम बात करते हैं शिक्षा व प्रतियोगिता परीक्षा की दृष्टि से देखा जाए जून का महीना किस तरीके से रहने वाला है। शिक्षा की दृष्टि से यह महीना आपके लिए इतना अनुकूल नहीं रहने वाला है। आपके अपने जीवन में यदि आपको निराशा भी मिलती है तो उससे आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आप फिर से मेहनत करें। यदि आपके जीवन में कोई विषम परिस्थितियाँ आ भी रही तो उनका डटकर आप सामना करेंगे तो आपको कामयाबी अवश्य मिलेगी दोस्तों। जो स्टूडेंट प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें मेहनत बहुत अधिक करने की जरूरत है। एकाग्रता से ही उन्हें सफलता मिलेगी। यानी कि जून का महीना शिक्षा प्रतियोगिता के लिए मिला जुला परिणाम ही उन्हें मिल सकता है दोस्तों। हम कह सकते हैं कि ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं प्यार व दाम्पत्य जीवन इस महीने का किस तरीके का रहेगा। प्यार की दृष्टि से देखा जाए तो ये जून का महीना आपके लिए बहुत ही अनुकूल है और दाम्पत्य जीवन भी आपका खुशनुमा रहेगा दोस्तों, क्योंकि आपके सेवेंथ हाउस में आपके शुक्र विराजित है, जो कि आपके लिए बहुत अधिक अनुकूल परिस्थितियां।
बनाते हैं और बुध बुध ग्रह के कारण भी आपको लाइफ पार्टनर से सुख होने के पूरे पूरे योग इस महीने के अंतर्गत बन रहे हैं। आप यदि आप किसी से प्यार का इजहार करेंगे तो फैसला आपके पक्ष में आने के पूरे योग हैं और जिन जातकों की शादी नहीं हुई है उनके शादी के योग भी इस महीने के अंतर्गत बन रहे हैं, यानी कि मांगलिक कार्यों में व्यय भार भी इस महीने के अंतर्गत बन सकता है। नए रिश्ते आपके लिए आ सकते हैं और संतान सुख की प्राप्ति भी हो सकती है इस महीने के अंतर्गत। ये थी छोटी सी जानकारी धनु राशि वाले जातकों के लिए जून का महीना किस तरीके का रहेगा दोस्तों। पाँच जून को दोस्तों पर्यावरण दिवस है, तो आप हनुमान मंदिर या शनि मंदिर जाकर वृक्षारोपण करेंगे तो ये आपके लिए बहुत अधिक लाभदायक सिद्ध हो सकता है। आप किसी अन्य स्थान पर भी वृक्षारोपण करेंगे तो इसका भी बेनिफिट आपको मिलेगा दोस्तों। और तेईस जून को निर्जला एकादशी है, तो आप मंदिर में या फिर राहगीरों को शरबत दान कर सकते हैं और मंदिर में पंखा व एसी भी दान कर सकते हैं और मटकी भी अवश्य दान करेंगे तो आपके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। सत्ताईस जून को ज्येष्ठ पूर्णिमा है, तो बेहद ही श्रद्धा अनुसार आप व्रत करेंगे तो इसका बेनिफिट भी आपको बहुत अधिक मिलेगा दोस्तों। आपके घर परिवार के लिए भी ये बहुत अधिक अच्छा रहेगा और आपके स्वास्थ्य की दृष्टि से भी यह व्रत आपके लिए अति उत्तम रहने वाला है दोस्तों। ये थी गोचर के अकॉर्डिंग राशिफल किस तरीके का रहने वाला है जून महीने का धनु राशि वाले जातकों के लिए। यदि उनके जीवन में यदि फिर भी कोई विषम परिस्थितियां आ रही है तो वे अपनी राशि अनुसार अचूक मंत्रों का उच्चारण करेंगे तो उनके लिए बहुत अधिक शुभदायक रहेगा वह दोस्तों। और वह अपने लकी कलर्स भी फॉलो करेंगे तो भी उनके लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और दूसरों के साथ भी शेयर करें। यदि आप मेरे इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड करी नई वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए दोस्तों। और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है उनके लिए थैंक यू. तो मिलते हैं कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and bye bye.